तोई किसे हो पहता है पीरा ओटन से निकल गया बहुत बढ़िया लगा वहाँ का अब बागी बहुत बाइशे मिलते हैं बात करते हैं बहुत बात करते हैं बात करते हैं वैसे बारिस को हुई रहा था लेकिन फाइनली मैंने डिसाइड किया कि चलते है गुपालपूर भी जो होगा देखा जाएगा वैसे भाईया ने आच्चुर का बोला है जाने और आने का मैं बोला यार चलो ठीक है बारी से कोई दिकत नहीं है तो यहां से 18 किलमेटर दूर है सब्सक्राइब कोपालपूर भी तो वहीं जा रहा है अभी हम लोग यहां हमें लेकर आज आएंगे अपने होटल में छोड़ देंगे बार इसने पूरा मजा खराप कर दिया यार खर कोई बात नहीं कि गोपालपूर यहीं से स्टार्ट है गया ओके देख लो वेलकम टू वेलकम पूर फाइनली गोपालपूर में हमारा एंटरी हो गया अभी जाते है को पालपूर बीच जो कि यहां से आठ या नौ किलुमेटर दूर है तो यह वाले साइट आप देख रहे हो ना यहां पर है बरंपूर का यूनिवर्सिटी यह देख लो कुपालपूर मिलिटर इस्टेशन यह देखो कितना बढ़िया लग रहा है वैसे यह उडिया में लिखा हुआ है मो गुपालपूर बहुत बढ़िया लग रहा है फाइनली अभी हम लोग पहुछ चुके हैं गुपालपूर बीच देख लो यहां का एंटरी कुछ ऐसा है होटल सी है होटल कलिंग मेंन इसी होट बांपूर यह बारिसया नहीं हो रहा बहुत है ऑनने तक आने यहां तक बाद आपको अच्छ ने रखैते गोपालपूर सीवीच हम लोग पहुंच चुके हैं और हमेशा तो पूरी सीवीच आपको दिखाता ही था अज पहली बार उडिश्या में आकर कुछ दूसरा बीच में आपको दिखा रहा हूं यह देख लो भाई कमाल का लग रहा है कमाल का और इसके आगे आप जाओ के विस बीच भी होगा यह तो है Puri में भी सेम्सीन है और काफी सारह होटल मुझे यहां से भी दिखरा है पूरी जैसे यह उतना भी डेवलप्ट नहीं लग रहा है लेगन ठीक है काम हो जाएगा अबी पूपालपूर बीच में मैंने देखा था ना वाटर एक्टिविटीज भी कहीं पर होता है लेकिन यहां तो दूर दूर तक हमें कुछ दिखने रहा है इसा कोई और जगह हो सकता है सायद उस वाले साइड होता होगा बाके यार बीच बहुत ही कमाल का लग रहा देखो और ब बारिस हो नहीं रहा है यहां पर बच्चों का खिलोन आव अगेरा काफी कुछ मिल रहा है घर पर सजाने के लिए कुछ ले सकते हो यह सब अभी मैंने कंफॉर्म कि वाटर एक्टिविटी ना बारिस के वैसे दीख नहीं रहा है फिलाल अभी हम लोग पानिपूरी ब्रेक क पुछका हमारे कॉलकाता के स्टैल में पुछका ब्रेक को पालपूर बीस से निकलने के बाद अभी हम लोग आ गए यह बीजू एडवेंचर पार्क में टिकेट काउंटर है पार्क एंट्री टिकेट काउंटर तो दीख रहा है लेकिन कोई है नहीं पर बहुत सारा वाटर एक्टिविटी होता है लेकिन देख लो पार्क के अंदर तो अभी हम लोग आ गए हैं यहां भी है मो गोपालपूर का बोर्ड है यहां पर काफी बढ़िया लग रहा है देख लो लिखने का तरीका गोपाल का जो एल है ना उसमें लाइट हास बनाया हुआ हुआ है बढ़ करते है फिर भागते हैं यहां से कहा लगा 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 यहीं डेखो फार में लागा अवी तक के अंदर कोई नहीं आ पाया लेकिन दुसरा राउंड में ट्राइब करते हैं दस माल रहें दस मालने के बाद ही दिखाते हैं आपको देखो मैं बोला ना दूसरी चांस तक थो पालपूर बीच से और जहार एपने होटल बरंपूर अभी दग लाइट ओन हो जुगा है कितना बढ़िया लग रहा है गुड मॉर्निंग एब्रिवन और स्वागत आप सभी लोगा मेरे कॉर ने व्लॉग में और आज का व्लॉग का सुरुवात में वापस से कर रहो बरंपूर से वैसे अज में लास्ट है आज रात को ही हमारा ट्रेन भी है असाली मार के लिए हम लोग जा रहे है कोरो मॉंडल स बस ट्रेंड टाइम पर आज है फिलाल अभी हम लोग ब्रेकफर्स करने जाने वाले थे लेकिन हार एडिटिंग का अफी सारा काम मेरे पेंडिंग ता है इस लिए नहीं जा पहें अभी अब लूग निकल रहे है लेंच के लिए तो लेंच के लिए काफी कमाल के जगा में अब लोग जा रहा है अपने सब्सक्राइबर भी नीचे वेड़ कर रहे हमारा जाते हैं मिलते हैं बाई से बाई बताएगा कौन से जगह जा रहे हैं अगर मेरे को इनफोमेशन मिलता है कहा जा रहा हूं है तो मैं आपको बताते हूं ठीक है चलो अप्लोडिंग में लगा अगर आपने मेरा कल बाला व्लॉक देखा है तो आपको ही पता है कितना बारिस हो रहता यहां फाइनले अभी अपने लोकेशन पर पहुंच गया है यही जगह है देख लो होटल खांटी उडिया खांटी मितलब क्या होता है यह जगह में पस्ते मारा है हम लोग साथ कर यह हमरे कर चाहित किया है हम लोग याद नए सणियत रहाता है हम यही सगया थे यहीं सगया यहीं से कहते है मुझे त organisms कोическая ऐख ड़ीक जहेया अवला यही रोड़े किया हम लोग देचे के तराफ राफ है रैस्टों क मुख्राइव ने बहा न अब लोग आगा है होटल खांट में हिए जाना खुछ बढ़ी ओर्फ gateway किलॉः या ने बोला इधार आते हैं तो भई अबस सकते हैं अब ईपने अगनी भाई हाई हेलो गणर नहीं कर सकते हैं आफ पकखल मतलब जो पानी भात हम अधा ना ठील लोग प्र कंगे कृए कि एक विम र्खव विन्हां दो घूट अगर आप पार्सल कराते हो तो 300 रुपाय का और यहां पर देखो लिखा हुआ है थाले नो सेरिंग तो आप सेरिंग नहीं कर सकते हैं अब नॉनवेज स्पेशल थाले में क्या क्या आता है वो जब आएगा तो मैं आपको दिखाओंगा अभी थोड़ा अंदर का ना इंटेर यह अपना वेज बिर्यानी है और थाली में यह सब कुछ मिला है मैं नॉनवेज थाली मतला प्रॉपर नॉनवेज थाली है लेकिन एक चीच टू-49 में मैं बोलूगा वर्थ है जितना कुछ इसमें आया है लाइक देख लो आपको मटन मिल रहा है चिकन मिल रहा है और यह नॉनवेज में आपको सारा इटेम ही मिल रहा है देखो तो यहां पर मटन है चिकन है फिस तो मैं खाऊंगा भी नहीं एग है सब कुछ है मिक्स है यह अपना थाली देख लो देखकर बढ़िया लग रहा है टेस्ट करते हैं टेस्ट कैसा है अल्राइट तो अभी देख लो पता होगा गोजनम किछले फेमस है तो भाई ने बोला था मोईद बहां चल लेकिन भाई नहीं उट पाया सुगा इतना फैंकर नीन दा रहा था ना अभी सुख कर उटा एडिटिंग में आधा टाइम वेस्ट हो गया अभी तीन में लोग आया है लेट नहीं करने के लिए सबसे पढ़ा पराई जरे लाई तरहीं तॉड़ा घंए नहीं हो सकता त hiding मुझे याद है मैं पठना क्या हुआ था वह मैं चंपारन है जटली यही दाइस हमें सर्फ किया गया था तो अभी एक काम करते है न असली मज़ा मटन के साथ निकालते हैं मटन अच्छे थे मटन में अलो भी है यह ट्राई करते हैं राइस और मटन यह देखकर मैं बता रहो बढ़िया है बिना टेस्ट किया अगर नंबर थैंक्स अगरी भाई बजा आए गया एकदम बटन एकदम हो पता है यह रेस्टरांट वाला रेसिपी नहीं है यह एकदम घर वाला रेस्पी इसी जिए इसको बोलता है खांटी ओड़िया खांटी ओड़िया कुछ ना अलाग से बटर, कार्णिसिंग यह सब कुछ भी नहीं देखको तेरे का सर्फ करने का तरीका भी देखको कितना सिंपल है जैसे आप मेरे घर आओगे ना वम्मी आज़ी दद करके देगी आपको यह चीज मेरे को बहुत अच्छा लगता है इनका बटन राइस एक नमगर पर यह आलो भाई साब आलो इतना टेश्टी लग रहा है ना पता नहीं कि इतने लोग मेरे बास से अग्री करोगे मेरे को बटन में आलू बहुत अच्छा लगता है वह आलू अच्छा हुआ अच्छा हुआ आज ब्रेकफ़स्ट लाइट किये था है अगर मेरे को पता हुआ ऐसा लंच है तो आज ब्रेकफ़स्ट भी स्किप कर रहे ह फोड़ाई पतानी चिकन करी का जो यह जोल बोलता है हमलों बंगाली में इसको जोल ग्रेवी भी बोल सकते हो तोड़ा पतला सा लग रहा है लेकिन टेस्टी लग रहा है ऐसा नहीं कि मज़ा नहीं आया खाकर और सबसे बढ़ी है अब अगर मैं बात करूं मतन कितने अच्छ से वो मतन राइस में है है जिकन बिल्कुछ तंडा था लेकिन वीवाट बढ़ अगिन कोई नि निल्हीं बहुत बढ़ियाता है लेकिन च्छाट बहुत बढ़ियाता है लेकिन हुट ब्लगर का सबसे गंदा चीज पता है क्या होता है एThere भीड बिलॉगर जो घोता है और यह प्राउन का प्रिप्रेशन है थोड़ा सा डिफरेंट लगा मेरे को इसमें दाल भी मिक्स है अच्छा जैसे हमारे महां पर होता है ना मोडिर गॉंटो बैंगॉली स्टाइल में बनता है वैसे ही यह प्राउन का गॉंटो कुछ बना है इसमें काफी छोटा छोटा प्राउन भी यूज़ किया गया है इतर देखो यह थोड़ा बड़ा प्राउन है यह देखो कितने छोटा प्राउन है छोटा बड़ा है छोटा बड़ा हर टाइप का मिक्स करके प्राउन यूज़ किया गया है दाल के साथ चिकन मेरे को यह बहुत बढ़ी है यह प्राउन घांटो प्राउन घांटा में बहुत बढ़ी है यह कुछ फिस्स फ्राइए चोटा जो फिस्स अनुप फ्राइगे यह मैं नहीं खाता तो इसको ऐसी छोड़ देता है यह अंड़ाग्रेवी है दाल के लावा आपको रसम भी मिलता है तो पोलते हैं इसको रसम चीडा सेवी है समया पीडा होटल में हां बाकि खट्टा खट्टा सा लग रहा है यह मेरे को कल्भी बहुत अच्छा लग रहा है काम देदें लाइंच अपना कंप्लीट करते है खाना बहुत बढ़ी है जैन से में को खाने तो गर्मा गर्वा उनको बिर्यानी का आप खा आप अपी से भूजेंगे हम नहीं गाएंगे यहां पर आपको अथेंटिक ओडिया खाना यह अथेंटिक नहीं है यह मेरे को बता है तो चलो इसको में कंप्लेट करता हूं और जाते जाते में बात बोलूंगा अगर अच्छा नॉन्वेस ताली खान सब्सक्राइब इनके सब्सक्राइब ना जो सब्सक्राइब बहुत ज्यादा लगए अच्छा है फानली हम लोग होटल खांटी ओडिया से निकल चुके हैं और जो भी बोलो मजा आ गया है यहां का खाना खाकर लेकिन एक चीज़ तोड़ा सा यह लगा यहां पर ऑनलाइन अब लोग यहां से जाएंगे गांधी नगर स्क्राइब और यह यह देख लो होटल खांटी ओडिया यह जगह कि अगर बात करो भाई कौन सा जगह है यह टाटा बैंक टाटा बैंक स्क्राइब गूगल सब्सक्राइब आपको मिल जाएगा आना एक बार बढ़िया खाना ह इलका बार बार बढ़िया एक बार बार देख भांगे तरो